हेलो दोस्तों, नमस्कार। अपने चैनल पे मैं अजय चतुर्वेदी आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, पिछले कुछ वीडियोस ने आपने मुझे अच्छा सपोर्ट दिखाया है, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, आज मैं Realme 10 Pro Plus की सारी स्पेसिफिकेशन आपके लिए लेके आया हूं। 14 नवंबर को ये लॉन्च हो जाएगा, लेकिन अब इसकी पूरी पूरी मतलब एक्यूरेट स्पेसिफिकेशन सामने आ गई हैं। ये इमेजेस भी हैं जो मैं आपको अभी दिखाता हूँ। देखिए, बिल्कुल ही कर्व डिस्प्ले होने वाला है, यानी देखने से तो बहुत सुंदर होने वाला है। रियलमी ने इसकी कंपैरिजन की है सैमसंग गैलेक्सी के S twenty one, S twenty two ultra के साथ में। लेकिन दोस्तों, मैं यह कहूँगा ये, ये कंपैरिजन रियलमी ने किया तो है चीन के के लिए, लेकिन उसने पूरा आपको सत्य नहीं बताया। ऐसा नहीं कि ये display Samsung Galaxy S twenty two या एस ट्वेंटी वन अल्ट्रा के बराबर का हो जाएगा, क्योंकि वो क्वाड डिस्प्ले होता है दोस्तों, उसका जो रेजोल्यूशन होता है वो क्वाड एच डी होता है, जबकि ये तो फुल एच डी होगा। तो इसीलिए मुझे लगता है कि कभी-कभी कंपनियां ऐसा गिमिक खेलती हैं और हमें भ्रम में डालने की कोशिश करती हैं कि देखिए हम आपको एस ट्वेंटी वन अल्ट्रा या एस ट्वेंटी टू अल्ट्रा से भी अच्छा डिस्प्ले दे रहे हैं, लेकिन एक्चुअल में ऐसी बात नहीं है। सैमसंग का वो डिस्प्ले इससे ज़्यादा अच्छा है, इससे ज़्यादा रेजोल्यूशन का है। खैर जो भी हो, लेकिन ये जो फ़ोन आने वाला है ये बजट रेंज में आने वाला है और बजट रेंज के हिसाब से ये बहुत ही शानदार फ़ोन है, क्योंकि अगर मान लीजिए इसका बजट पच्चीस हज़ार तक आता है, पच्चीस से तीस के बीच में अगर कहीं रेंज करता है तो ये फिर अच्छा फ़ोन है, क्योंकि कर्व डिस्प्ले आज की डेट में पच्चीस से तीस के बीच में नहीं आ रहा है। तो आपको कर्व डिस्प्ले मिलेगा, super AMOLED, high refresh rate यानी कि वन ट्वेंटी हर्ट्ज, ये इसका मेन हाईलाइट है। इसके अलावा दोस्तों इसमें बताया जा रहा है कि इसमें डीसी डिमिंग का फीचर भी है, यानी टू वन सिक्स जीरो हर्ट्ज पर ये ऑपरेट कर सकता है लो लाइट में, यानी कि जो फ्लक्चुएशंस होते हैं ना रात के वक्त, वो आपको नहीं होगा। इसमें कमाल का आपको डीसी डिमिंग देखने को मिलेगा। दूसरी बात, जो इसका कर्व डिस्प्ले है उसकी डिग्री बताई जा रही है कि इकसठ डिग्री तक ये कर्व्ड होगा, यानी काफ़ी अच्छा खासा कर्व्ड है, अच्छा लगेगा देखने में, मतलब सुपर प्रीमियम एहसास होगा। सीधी बात तो ये बताऊँ, बहुत सुंदर लगेगा सामने से, तो आप देखेंगे तो कहेंगे वाह क्या फ़ोन है, ऐसा बिल्कुल आपके मन में फीलिंग आ जाएगी। इसके अलावा इसमें बहुत बढ़िया सा एक्स टच वाला लीनियर मोटर इस बार प्रोवाइड किया जा रहा है। तो इसके अलावा इसमें आपको ये भी बताया जा रहा है कि जो डिस्प्ले होने वाला है वो बढ़िया ऑप्टिक एमोलेड वाला होने वाला है, यानी ओलेड डिस्प्ले होगा लेकिन टेन बिट वाला होगा, मतलब कि बहुत ही शानदार डिस्प्ले बिल्कुल आपको देखने को मिल जाएगा। और इस डिस्प्ले में जो पिक्सल रेजोल्यूशन है वो भी काफ़ी हाईलाइट किया गया है, जैसे कि आप इमेज में देख सकते हैं कि पिक्सल डेंसिटी हर जगह एक जैसी है, ऐसा बताया जा रहा है। मैं आपको अभी पूरा पूरा स्पेसिफिकेशन भी बता देता हूँ।
Realme 10 Pro Plus में आप देख सकते हैं आपको मिलेगा 6.7 इंच का फुल एच डी रेजोल्यूशन वाला एमोलेड का कर्व्ड डिस्प्ले, जिसकी रिफ्रेश रेट होगी 120 हर्ट्ज। इसमें आपको ऑक्टा कोर प्रोसेसर मिलेगा, जिसमें कि टू कोर्स होंगे आपके 2.6 गीगा हर्ट्ज पर ए सेवेंटी एट के और बाकी के सिक्स कोर्स होंगे 2 गीगा हर्ट्ज पर कॉर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव के। और इस प्रोसेसर का नाम होगा मीडिया टेक डायमेंसिटी 1080, जो कि सिक्स नैनोमीटर पर बेस्ड प्रोसेसर है। और इसमें ग्राफिक्स के लिए माली का G sixty eight M C four G P U लगा हुआ है। इसमें एट जी बी की रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी या फिर दो सौ छप्पन जी बी आपके पास चॉइस होगी और बारह जी बी के रैम ऑप्शन भी आपके लिए अवेलेबल होगा। डुअल सिम पे आएगा दोस्तों, दोनों सिम नैनो होंगे। एंड्रॉयड थर्टीन पे लॉन्च होगा और रियर में आपको 108 मेगापिक्सल का रियर कैमरा मिलेगा एलईडी फ्लैश के साथ, 8 मेगापिक्सल का वाइड कैमरा अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो। हालांकि काश ये टू ना हो के फाइव होता तो ज़्यादा अच्छा होता, पर अब क्या कर सकते हैं, लीक्स तो यही बताते ही हैं कि 2 मेगापिक्सल का होगा। फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा मिल जाएगा। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है, लेकिन कुछ रूमर्स ये भी बता रहे हैं कि शायद इस बार साइड माउंटेड ना हो जाए। हालांकि रियलमी 6 प्रो से हमें इन डिस्प्ले ही देखते हुए मिला है, लेकिन फिर भी हो सकता है कि साइड माउंटेड इस बार दे दिया जाए, लेकिन अभी रूमर के हिसाब से तो इन डिस्प्ले आएगा। वेट वगैरह बहुत हल्का होगा दोस्तों, लाइट है, देख सकते हैं 172.5 ग्राम का होगा। फाइव जी के बहुत सारे बैंड सपोर्टेड होंगे। वाईफाई सिक्स का इसमें आपको सपोर्ट मिलेगा। ब्लूटूथ का भी आपको लेटेस्ट 5.2 आपको मिल जाएगा। G P S, U S B type C और 5000 एम ए एच की आपको इसमें बैटरी मिल जाएगी, जो कि लगभग लगभग 5000 एम ए एच की ही होगी। और ये भी कभी-कभी देखने में आया कि 4890, यानी मान के चलिए लगभग 5000 एम ए एच की बैटरी आपको इस पर मिल जाने वाली है। तो दोस्तों आपको ये मेरा रियलमी रिपोर्ट कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप हमें लाइक करके सब्सक्राइब कर सकते हैं, इससे हमें काफ़ी साहस मिलता है, इस तरह की वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलता है। तो धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।